Hello friends, welcome to my YouTube channel Jeevan Darshan. Students, आज का जो हमारा टॉपिक है वह है Christoffelsymbol. आज हम देखेंगे कि Christoffelsymbol क्या है, कितने टाइप होते हैं और डिफाइन किस तरह से है, और यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए। सो, आइए बढ़ते हैं। पहली बात, Christoffelsymbol दो टाइप का होता है। पहला टाइप हमेशा स्क्वायर ब्रैकेट में और जो सेकंड टाइप होता है वो हमेशा करली ब्रैकेट में होता है। आइए हम डेफिनेशन देखते हैं। The Christoffel symbol, the Christoffel symbol of first kind is denoted by, जैसा कि हमने बताया कि स्क्वायर ब्रैकेट में, denoted by K I J and is defined by, यह किस तरह से डिफाइन है इसको भी देखते हैं। हमको अगर के आई जे के लिए लिखना है तो यह कुछ इस तरह से डिफाइन होता है। वन बाई टू, केयरफुली देखिएगा, वन बाई टू यहाँ पे लिखेंगे डेल एक्स आई और यहाँ पे डेल जी जे के। हमको आई जे के के लिए लिखना है तो पहले हम यहाँ से आई को लेंगे, तो आई को अगर हम यहाँ से लेंगे तो फिर बचेगा क्या, जे और के। उस जे और के को हम यहाँ पे लिख दिए, प्लस साइन होता है। उसके बाद डेल एक्स यहाँ पे जे लेंगे। अब हमने जे को लिया, बचा क्या, के और आई, तो यहाँ पे del G I K, negative sign del X K, यहाँ पे के, हमने यहाँ पे अगर के को ले लिया तो बचा आई और जे, तो यहाँ पे डेल जी आई जे। इस तरह से डिफाइन होता है Christoffel symbol of first kind. One by two आगे लग, लगा रहेगा। पहले हम आई को लिए तो ये जे और के, यहाँ पे जे को लिया तो आई और के, और के को लिया तो आई और जे। यह Christoffel symbol of first kind होता है। अब हम देखेंगे Christoffel symbol of second kind. तो लिखेंगे the Christoffel symbol of second kind is denoted by, इसको हमेशा हमने बताया करली ब्रैकेट में, in curly bracket K I J and is defined by, और यह डिफाइन किस तरह से है आइए देखते हैं। के आई जे, यह हो गया Christoffel Symbol सेकेंड काइंड, और यह डिफाइन होता है जी के एच और यहाँ पे एच आई जे। ये यहाँ पे जी और इसके ऊपर यहाँ पे के और एच, मतलब सुपरस्क्रिप्ट में, यहाँ पे सुपरस्क्रिप्ट में जो इंडेक्स होता है ये और ये इंडेक्स सेम होते हैं, और यहाँ पे एक अलग कांस्टेंट या फिर कहें अलग इंडेक्स के साथ इस एच को या फिर जो भी यहाँ पे आप यहाँ पे एल रहेगा तो यहाँ पे भी एल रहेगा और यहाँ पे आई जे, इस टाइप से यह डिफाइन होता है और इसी टाइप से इसको लिखते हैं। Christoffelsymbol के बारे में एक और बात बता दूं, इसको आप नोट में डाल लीजिएगा यहाँ पे। The first kind, the first kind Christoffel symbol, the first kind Christoffel symbol also denoted by, denoted by first kind Christoffel symbol को और भी तरह से डिनोट करते हैं। इसको हम आई जे और के भी लिख सकते हैं। यहाँ पे हमने देखा कि के आई जे है, यहाँ पे आई जे के भी लिख सकते हैं, या तो हम इसको गामा आई जे के भी लिख सकते हैं। ठीक, this symbol have their same meaning. Okay, so इसको आप लोग ध्यान रखिएगा कि Christoffelsymbol को इस टाइप से भी लिख सकते हैं और Christoffelsymbol को गामा आई जे के टाइप से भी लिख सकते हैं। दूसरा जो पॉइंट है नोट करने के लिए वो ये है कि Christoffel symbol of second kind, Christoffel symbol of second kind is also denoted by, also denoted by gamma K I J. Okay, जो सेकंड काइंड Christoffelsymbol उसको इस टाइप से भी डिनोट करते हैं। और एक बात आप याद रखिए कि Christoffelsymbol को क्रिस्टोफल ब्रैकेट भी कहते हैं। सो ये हो गया इंट्रोडक्शन Christoffelsymbol के बारे में। अब हम देखेंगे अगले वीडियो में इसके कुछ थियरम। स्टूडेंट, I hope कि आप लोगों को ये वीडियो समझ में आया होगा, और अगर आपको ये समझ में आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। And thank you so much, thanks for watching this video, thank you.